यूपी विधानसभा देश की पहली सबसे बड़ी विधानसभा है, जहां आज से ही विधान सिस्टम को लागू कर दिया गया। आज लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने लखनऊ में इसकी शुरुआत की। साथ ही साथ जो नए सदस्य हैं उनके प्रबोधन का भी कार्यक्रम आज से शुरू हुआ है, जो दो दिनों तक चलेगा। अब यूपी की विधानसभा पूरी तरह से डिजिटल हो गई है। दरअसल विधानसभा में अब न केवल विधायकों की सीट बढ़ाई गई है, बल्कि हर एक सीट पर टैबलेट लगाया गया है। यानी विधानसभा की जो आगे की कार्रवाई है वो पूरी तरह से पेपरलेस होगी। चाहे प्रश्नकाल की बात करें, चाहे हम बात करें राज्यपाल के अभिभाषण की या फिर बजट की बात करें, सभी चीज़ें अब विधायकों को उनकी जो सीट है उस पर जो टैबलेट लगाया गया है वहीं पर उपलब्ध हो जाएंगी। इसके अलावा विधान भवन का जो मंडप है वहाँ बड़ी एल ई डी स्क्रीन भी लगाई गई है, यानी हर एक सवाल जो विधायक पूछेगा उसकी तस्वीर सामने स्क्रीन पर आएगी, वो कितनी देर तक बोल रहा है ये भी वहाँ पर दिखाया जाएगा। जिस तरीके से इस ई विधान सिस्टम को यूपी में विधानसभा में लागू किया गया है, उसके लिए एक नेवा सेवा केंद्र भी बनाया गया है, जहां पर विधायकों को इस ई विधान सिस्टम के बारे में जानकारी दी जाएगी। इस मौके पर आज लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने यूपी विधानसभा अध्यक्ष और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तारीफ की। उन्होंने कहा कि ये एक बड़ा कदम है, डिजिटल इंडिया की जो बात होती है उसमें ये एक महत्वपूर्ण कदम है। वहीं इक्कीस मई को भी ये जो कार्यक्रम है ई विधान सिस्टम को लेकर जो ट्रेनिंग है, जो प्रबोधन का कार्यक्रम है, वो जारी रहेगा और इक्कीस मई को सभी जो मंत्री हैं, सभी जो नए सदस्य हैं, उनको विधान भवन के अंदर जो मंडप है वहां इसी विधान सिस्टम की ट्रेनिंग दी जाएगी। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।